सब लोग अपनी मांग कर रहे हैं, आपने पूर्णिया Airport की मांग रखी है, क्या है ये?
नहीं, पूर्णिया, भागलपुर और बिहार में जो Airport लगातार पटना कब बनेगा कब नहीं बनेगा आज तक कुछ समझ में नहीं आया। पूर्णिया Airport के बारे में कई बार अमित शाह जी भी, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कई बार जिक्र कर दिए, यहाँ तक कह दिए कि प्लेन चालू हो गया और अभी भी राज्य सरकार के द्वारा 15 एकड़ ज़मीन को लेकर की बाध्यता जारी है। किसान आंदोलन कर रहे हैं, उनको जो मुआवजा मिलनी चाहिए वो मुआवजा नहीं मिल पा रहा है और लगातार लेंदी प्रोसेस होता जा रहा है। भागलपुर की चिर परिचित मांग भी यही है। तो मैंने आज माननीय मंत्री महोदय से पूछा कि कब तक शिलान्यास की उम्मीद है और कब तक, क्या आप 1 से 2 सालों के अंदर क्या पूर्णिया Airport पर विमानपत्तन का चालू हो जाएगा? तो उन्होंने कहा कि निकट भविष्य में हम शिलान्यास भी करेंगे और बहुत जल्द पूर्णिया Airport के निर्माण को चालू कर देंगे। तो जो बात चालू कर देंगे, सालों सालों से पूर्णिया Airport को लेकर के मुद्दे चल रहे हैं, लेकिन ढाक के तीन पात है। वही हाल दरभंगा का भी है। दरभंगा में इतने ज़्यादा रेवेन्यू होने के बावजूद दरभंगा Airport पर किसी भी तरह की सुविधा नहीं, न Airport की सुविधा, न किसी नागरिक को सुविधा। तो बिहार के प्रति इतना नाइंसाफ़ी क्यों? सभी जगह आप Airport दे रहे हैं और बिहार में आप जो Airport है उस पर भी आपके कोई ध्यान नहीं है। ये पटना को लेकर के नहीं है, बगल में जो हमारा नया Airport बनने का था उसके उस मुद्दों को लेकर के नहीं है। तो फिर एक गंभीर विषय है। इसलिए पूर्णिया Airport उस कोसी, सीमांचल, भागलपुर, खगड़िया, मिथिलांचल की प्रमुख मांग है, इसलिए इसको अविलंब चालू करना ही होगा।